दोस्तो हम सभी के कुछ फिवरेट प्रोसेजड फूट्स होते हैं जिन्हें हम बेहद ही शौक से खाते हैं लेकिन क्या हो जब आपके ये ही फिवरेट प्रोसेजड फूट्स आपकी जान के तुश्मन बन जाएं जी हाँ, आज हम आपको खाने में मिली कुछ ऐसी खतरनाक चीजों से रूबरू कराएंगे, जिन्हें देखने के बाद शायद ही आप कभी इन्हें खाने की सोचें केक का नाम सुनते ही हमारे मुह में पानी आना लाजमी है, लेकिन आज हम आपको जो बताने जा रहे हैं, शायद इसे सुनने के बाद आपका भी कभी केक खाने का मन ही ना करे, मन का तो छोड़िये, शायद केक को देखते ही आपको उल्टी आने लगे दरसल, जब एक महिला मार्केट से केक लाती है, तो उसे केक काफी टेस्टी लगता है, लेकिन जब वह गौर से केक को देखती है, तो उसे उसमें रेंगने वाले कीडे नजर आते हैं, जिसे देखकर महिला चोंक जाती है दोस्तों, क्या हो अगर आप खाना ओर्डर करो और आपको अपने खाने में कून से लटपत बेंडेज मिल जाए जी हाँ, ऐसा वाक्या केनडा में रहने वाले एक फैमिली के साथ हो चुका है इस फैमिली ने जब मैकडोनल्स से हैपी मील को ओर्डर किया, तो इन्हें अपने फ्रेंच फ्राइज में बलड लगा हुआ एक बेंडेज मिला हलांकि जब उन्होंने इसकी शिकायत मैकडोनल्स में की, तो कंपनी वालोंने इसे मानने से इंकार कर दिया दोस्तों, जब कोई सब वे से खाना ओर्डर करें, तो यकीनन वह पेस्ट क्वालिटी की उम्मीद करेगा लेकिन क्या हो जब उसे best quality के नाम पर अपने खाने में एक चाकू ही मिल जाए ऐसा ही एक शक्स के साथ हुआ जब उसने सब वे से सेंडविच ओडर किया जैसे ही उस शक्स ने सेंडविच खाना स्टार्ट किया उन्हें कुछ अजीब सा महसूस हुआ जब उन्होंने सेंडविच खोल कर देखा तो उन्हें अंदर चाकू दिखाई दिया जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं अगर समय रहते ही इस शक्स ने इस चाकू को नहीं देखा होता तो इस महाशे के साथ क्या होता आप सोच सकते हैं दोस्तो गर्मियों में आइस क्रीम खाने का मज़ा कुछ और ही होता है लेकिन क्या हो जब आइस क्रीम खाते हुए आपका मज़ा सजा में बदल जाए जी हाँ एक महिला बड़े शौक से आइस क्रीम मार्केट से खरीद कर लाती है और जब वह आइस क्रीम का डबा पकड़ कर आइस क्रीम खा रही होती है तब ही उसका मुह आइस क्रीम खाते कट जाता है जब मुह के अंदर हाथ डाल कर देखती है तो उसे एक razor blade का टुकडा मिलता है जब लड़की ने आइस क्रीम कंपनी वालों को इसकी कंपलेंट की तो कंपनी वालों ने यह मानने से साफ इनकार कर दिया कि आइस क्रीम में blade का टुकडा था तो इस तो शायद ही कोई शक्स हो जिसे पैपसी पीना पसंद ना हो लेकिन हम आपको पैपसी के बारे में जो पताने जा रहे हैं उसे जानने के बाद आपकी पसंद ना पसंद में बतल जाईती एक बार फ्लोरीडा में रहने वाला एक शक्स जब पेपसी पी रहा था तभी उसे कुछ अजीब सा महसूस हुआ ऐसे मैं उस शक्स ने पूरी पेपसी को सिंग में गिरा दिया लेकिन पूरी पेपसी गिराने के बाद भी जब उस शक्स को कैन कुछ भारी सा महसूस हुआ तो उसने कैन को खोल कर देखा तो उसमें उसे मेंड़क मिला जसे देखने के बाद उसे अपनी आँखों पर यकीन ही नहीं हुआ ये तो अच्छा हुआ कि उस बंदे ने समय रहते ही पेपसी को नहीं पिया वरना अगर वह पूरी पेपसी पी जाता तो उसके साथ क्या होता आप समझ सकते हैं दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कॉमेंट करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें